इसके लावा एक और मसेला निमाज के हवाले से हम निमाजों को इसका करके पढ़ते हैं जमा करके पढ़ते हैं जोहर और असर की निमाज को और मदरिब और इशा की निमाज को कोई हर्ज निये दूर को अलग अलग करके पढ़ा जाए पेले, और असल और शाम पीं मेंं कोई हर्ज नहीं है अजह बगरिब को अझाड ये जा और हिशाम को देज़ नहीं है लिकिन हम इखटा करके पढ़ते हैं हम गोग सुいき लोग यह सवाज करते हैं हम ऐसा क्यों करते हैं दौहर और असर को एखटे करके क्यों पढ़ लेते हैं और मगर्ब और इशा को एखटे करके क्यों पढ़ लेते हैं हमारे भाइनों की बतुब में जुफारी में तर्वली में रसूल अल्ला से रवाया को मौदू है तिरो रसूलिल्ला की तौह को पाहिके और पेफिंग मंधर आजा को इकटा करते हैं मुझग उस्त लिधुआ को इकटा कर रुके पड़ा करते हैं इन जित को यह जियुक कि और माशले में बहब निकलते हैं तो ल॑क का अपसे सवास ही करते हैं लोग आमसे पूछते हैं कि आप ये काम ऐसे क्यों करते हैं तो आपके देहन में होना चाहिए कि इनकी मुतबर कुत्व में ये रवायात मुझूद हैं कि रसूल ने ना ली ते गहर किसी बजा के जोहर और असर पर इखटा ज़िया करते थे और मगर्म और इशा को इखटा करके पड़ा करते हैं तो ये दो बन्यादी चीज़ें एक आप सुब को मादू होना चाहिए क्या अपीदा इमामत के मानने वाले हैं और हम ये समझते हैं कि इमाम का तक्रूर से और से खुदा की तरफ से होता है और दूसरा जो हमारी अबादात हैं जैसे नमास का मैंने जिकर किया इसी तरह से और आज़े है रोदे की अगर बात करें मिसाल के तोर्पे हम थोड़ी देर से रोदा कुलते हैं हमारे भाईयों के मुखाले में घरादरान एदे सुनित के मुखाले में के करीम में आयत मुझोंदे के रोजे को राद तक पुरा करो। ऐसे कुरान है कि रोजे को राद तक पुरा करो। हम कुरानी आहकामात पर अमल करते हैं क्यों? क्युक्क रसूल अल्हें क्या क्या था? दो चीज़ें छोड़ कर जा रहा हूं एक कुरां जुञाँ के लिए रहा हूं या हमारा अवीदह इवामप हे हरmas-प्षिय में पुरान प्रीम की पहती हैं तो आपके सामें हर्फ किया एक आपके इवामप के हुआने से आपके तज़ियात और शाला को बादम होने चाहिए और आपको मालूम होना चाहिए हम जिस अवीदह के मानने ओले यह इसारा में परान करीम हैं। और हम जिस परभाज आप सो कर अंजाम देते हैं। जिसरे हमने माद पुड़ते हैं। यह बाजास के एक अश्चामाद देते हैं। मोजों ने बहुत बहुत शुक्तिया आप लोगों अप्री है। आपनों एंगा ताम जो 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 समय